लेकिन acharyashree के मन में था, इतने लोग सब आए हैं बाहर से, एक न एक दिन तो मिलना ही चाहिए। लोगों ने निवेदन तो नहीं किया, लेकिन acharyashree का स्वयं का भाव था, साल भर में एक बार आते हैं, सभी लोग आते हैं। तो आखिरी दिन पर्युषण के acharyashree ने अपने ही मन से कहा, आज के बाद सबका जाना होगा, इसलिए आज तो सभा में जाना ठीक रहेगा। हम लोग ने acharyashree नहीं नहीं चलता है, थोड़ा करेंगे, चलते हैं। चल करके धीरे धीरे गए। उस समय तक थोड़ी अनुकूलता बनना शुरू हो गई थी। गए और आधा घंटे के करीब acharyashree ने pravachan दिया और pravachan से समाज को संतुष्टि और प्रसन्नता होती ही है, स्वास्थ्य में सुधार होने लगा। ऐसे अनेक संदर्भ हैं जो विद्वान भी आए, समाज से भी, भी आए, acharyashree से समय समय पर चर्चाएं करते भी रहे। लेकिन अब कर्म की तीव्रता में तो प्रतिकूलता आती है, धीरे धीरे सुधार हुआ। और एक बार ऐसा हुआ कि मिश्री लाल जी प्रसिद्ध कवि, जिन्होंने acharyashree पर ज्योतिर्मय निर्ग्रंथ नामक अच्छी साहित्यिक कृति लिखी है, वो आए। acharyashree को समाचार दिया, मिश्री लाल जी आए हुए हैं। acharyashree ने सहज इच्छा प्रकट की, अंदर बुला लो। बुलाया गया, बैठे, बातचीत भी करते रहे। अब उनको लगा acharyashree से स्वास्थ्य के बारे में कैसे पूछें, acharyashree इतने आध्यात्मिक जीवन को जीते हैं, इतने बड़े साधक हैं, इनसे इनके शरीर के बारे में क्या पूछें। तो साहित्यकार ने घुमा करके पूछा। क्या पूछा? मिश्री लाल जी कहने लगे, acharyashree आपकी देह तो स्वस्थ है ना, आपकी देह तो स्वस्थ है ना, देह स्वस्थ है ना, ऐसा पूछा acharyashree से। acharyashree क्या उत्तर दें? जिस तरीके का विद्वान ने प्रश्न किया है, पूछा है, उ-, उसी तरीके का उत्तर जाना चाहिए। उन्होंने क्या पूछा? अब यदि हम ये कहेंगे acharyashree ऐसा वैसा, तो acharyashree कहेंगे, आत्मा को तो कुछ होता ही नहीं है। वो उत्तर समझ करके चल रहे थे। तो उन्होंने क्या पूछा? acharyashree आपकी देह तो स्वस्थ है ना? acharyashree ने प्रति प्रश्न कर दिया, मिश्री लाल जी देह किसी की कब स्वस्थ हुई है? <laughs> क्या प्रति प्रश्न कर दिया, देह किसी की कब स्वस्थ हुई है? अब कोई उत्तर नहीं था, कोई प्रश्न नहीं था, मुस्कुरा दिए, बोले गुरुवर आपने प्रश्न के अनुरूप ही उत्तर दिया है, इसका मतलब है देह तो हमेशा अस्वस्थ स्वभावी ही है, चैतन्य चमत्कारी आत्मा तो हमेशा स्वस्थ रहा करती है।
मैं स्वयं वहाँ साक्ष्य था, इतना आनंद आया और acharyashree के चेहरे पर एक मुस्कान आ गई। चर्चा होती रही। वैसे सभी को समय तो मिल नहीं पाता था, लेकिन जब कभी भी कोई विशेष अवसर आता था acharyashree समय देते थे, परामर्श देते थे, आवश्यकता। सुबह शाम आचार्य भक्ति वंदना वगैरह सब होती थी। एक समय निश्चित कर दिया था, इतने समय पर सब लोग दर्शन वंदना करें। बस संघ के मुनि महाराज जी आते जाते, कोई प्रतिक्रमण सुनाता, कोई वैयावृत्ति का ध्यान रखते, कोई कोई ऐसा अपना क्रम बना लिया। यहाँ तक कि एक मिनट को भी acharyashree को ऐसा अकेले फ्री नहीं छोड़ते थे। चरिया में हमेशा साथ में महाराज भी आहार वगैरह को जाएंगे तो कोई ना कोई एक वहां पर उपस्थित रहता था। acharyashree को इसकी आवश्यकता नहीं थी, लेकिन शिष्य का कर्तव्य होता है, अपनी गुरु भक्ति होती है, उससे प्रेरित होकर के acharyashree मना भी करते थे तो हम लोग बैठे ही रहते थे और इशारा भी करें acharyashree की अब थोड़ा तो बाहर जाके बैठ जाते ताकि कोई किसी तरीके से व्यवधान ना करे। ऐसा करके संघ अपना गुरु के प्रति बहुमान रखता है, सेवा का भाव रहता है। सभी महाराज जी ने खूब मन लगा करके सेवा की। सभी महाराज जियों की भैयावृत्ति से और acharyashree के स्वयं के पुण्य प्रताप से acharyashree स्वस्थ हुए। खूब जाप बिठा ले। धर्मशाला में तो जाप पर जाप, मंदिरों में जाप पर जाप, पूरे देश में जाप पर जाप चलता था। सब जगह से समाचार की जाप चल रहा है, अनुष्ठान सभी जगह जहां जहां परिचित लोग रहे करते थे। इस तरह से स्वास्थ्य लाभ गुरुवर को हुआ। एक बार ऐसा हुआ कि आश्रम की बहनों को भी जब अस्वस्थता बढ़ी तो वो भी मार्गदर्शन लेने को आती थी। कभी acharyashree मिलते, कभी नहीं मिलते। तो acharyashree ने हम लोगों को क्या रखा था कि कोई यदि कहें तो सबको बता देना कि ये अभी मलेरिया जैसा सीजन चल रहा है, तो नहा पत्ती है उसका रस ले लिया करें। रस, नहा पत्ती का रस कड़वा रहता है और दो तीन खुराक लेने में उसमें पूरा मलेरिया कंट्रोल होता है। और acharyashree ने कह दिया बार बार पूछने की जरूरत नहीं, जो भी जहां भी हो बता देना कि नहा लेना है। तो एक दिन आश्रम की दो तीन बहनें आईं और वो गई acharyashree के पास। उस समय थोड़ा सा दरवाजा लटका हुआ था, उन्हें उचित नहीं लगा कि दर्शन वंदना करें या acharyashree को कुछ पूछें, तो वापस आ गई। पीछे की साइड टीन सेट के यहाँ पर हम लोग बैठे हुए थे, दो तीन महाराज जी। तो निकलते निकलते उनको लगा महाराज जी को सूचित कर दें, महाराज जी acharyashree का दर्शन करने गए थे, मलेरिया बुखार आ रहा है, औषधि के बारे में कुछ पूछना था, तो क्या करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो हम लोगों ने कहा कि उसमें क्या, acharyashree ने तो सबको कहा है कि जिनको भी ऐसी कोई असुविधा हो बस ठीक है, कुछ नहीं। तो करना क्या है? नहीं नहीं acharyashree का आशीर्वाद सब ठीक होगा, तो करें क्या? वही acharyashree का नहा लेना। वो सहज में कह दिया झटके में कि नहा लेना। अच्छा, उन्होंने भी कुछ स्पष्ट नहीं पूछा कि इसका मतलब क्या, कि कैसा करना, क्या करना। वो जो समझ के गए, पता नहीं क्या किया उन्होंने। और एक दो दिन के बाद फिर आए, बोले महाराज जी ठीक हो गया है, बुखार ठीक हो गया तुम्हारा? हाँ बुखार ठीक हो गया। तो कितनी बार दवाई ली? दवाई ली? हमने तो कोई दवाई नहीं ली। तो क्या किया तुमने? आपने कहा था ना कि नहा लेना, तो हमने तो नहा लिया, स्नान कर लिया। अरे भाई ये क्या कर दिया तुमने? नहा नहा पत्ती, नहा पत्ती का रस लेना है, पौधे रहते हैं उसकी पत्ती रहती है, उसका रस लेना था। हम नहीं समझे कि पत्ती का रस लेना, हमने कहा नहा लेना, तो नहा लिया। दो तीन बार नहाया, वो ठीक हो गया। अरे मैंने कहा ये तो गजब हो गया भाई, योग संयोग बना, स्वास्थ्य ठीक हो गया। acharyashree के पास जाकर के जब acharyashree को सुनाया कि acharyashree ऐसा ऐसा हो गया, तो acharyashree हंसते हुए कहने लगे, अरे ये नहाना महाना तो एक तरफ है, वो तो बचनों पर विश्वास रहता है कि acharyashree ने ऐसा कहा है, acharyashree ने ऐसा कहा है, उसके श्रद्धा से ही वो ठीक हो गया। वो, वो, वो नहाना भी उसके लिए औषधि बन गया है। जैसे वैद्य किसी को कह दे तो दवाई पर विश्वास हो या ना वैद्य पर विश्वास रहता है। गुरु ने कहा है, acharyashree ने कहा है, महाराज जी बता रहे acharyashree ने कहा है, नहा लेना, तर्क वितर्क नहीं। और यदि हो, होता तो कुछ रिएक्शन भी हो जाता, कुछ गड़बड़ भी हो सकता था, है। लेकिन पता नहीं कैसा पुण्य उनका उदय में आया, और वो अभी आर्यिका संघ में माता जी के रूप में भी है, खूब बढ़िया चल रहा है। <laughs> तो ऐसा करके कभी-कभी ऐसे हो जाते हैं, सभी संघ को अच्छे से स्वास्थ्य लाभ होने लगा। सभी महाराज जी तो चपेट में आए, लेकिन सुधा सागर जी बचे रहे, गुप्ती सागर जी भी बचे रहे अस्वस्थता से, और मैं भी बचा रहा। बाकी थोड़ा थोड़ा एक एक दो दो दिन करके तो सबको आता रहा। अब वो जो भी जैसा रहा, लेकिन सभी महाराज जियों ने भरपूर संघ की सेवा की, सभी महाराज जियों का ध्यान रखा, श्रावकों ने ध्यान रखा, और चतुर्मास की वो बाधा टल गई। पर्युषण के बाद में जब कार्यक्रम वगैरह हुए तो एक कार्यक्रम विशेष इस रूप में आज भी स्मरण में आता है कि एक तो द्वि कुंद कुंद द्विसहस्राब्दी समारोह मनाया गया था।
चतुर्मास की स्थापना के समय ही यह समारोह विशेष रूप से मनाया गया था। अच्छी संयोजना हुई थी, बड़ा कार्यक्रम था। इस समारोह में आचार्य कुंद कुंद महाराज जी के 2000 वर्ष पूरे हो रहे थे, तो उनके ग्रंथराज समय सार का प्रकाशन कराया गया था। acharyashree ने स्वयं निर्देश दे करके कि आचार्य जयसेन महाराज जी की टीका और ज्ञान सागर जी की हिंदी टीका के साथ ग्रंथ का प्रकाशन हो। राकेश जी ब्रह्मचारी भैया सागर वालों ने इस काम को आगे बढ़ाया और संपादन भी बहुत अच्छे तरीके से हुआ। ग्रंथ का विमोचन भी उसी समारोह में acharyashree के सानिध्य में कराया गया। लेकिन देखो, सब कुछ होते होते कैसी चूक हो जाती है और कहाँ कैसे आश्चर्यचकित बिंदु निकल आते हैं। ग्रंथ भेंट किया गया और ग्रंथ के प्रारंभ में ही तीसरी चौथी गाथा में कुंद कुंद स्वामी ने ऐसा भाव प्रकट किया है कि मैं समय सार का कथन कर रहा हूं, पर इस कथन करने में कहीं कोई चूक हो जाए तो छल ग्रहण नहीं करना। संबोधित करते हुए लिखा कि यदि कथन करने में, प्रतिपादन करने में कहीं कोई चूक हो जाए, छदमस्त हैं, स्वाभाविक है चूक होना, तो छल ग्रहण नहीं करना, ऐसा कुंद कुंद स्वामी ने गाथा में लिखा। चुक्के ज छलम ना घेतब्बम, चूक जाऊं तो छल ग्रहण नहीं करना, चुक्के ज चूक जाऊं तो छलम छल न घेतब्बम, ग्रहण न नहीं करना, ऐसा था। और ग्रंथ प्रकाशित हुआ, acharyashree ने पलट करके देखा, ऐसे पन्ने पलटे, उस गाथा पर ध्यान चला गया और acharyashree हंसने लगे। संघ की तरफ देखा और राकेश की तरफ देखने लगे, देखो क्या हो गया। acharyashree क्या हो गया? गाथा में एक ही शब्द छूटा, एक ही शब्द क्या अक्षर छूटा, जिस पर बहुत ज्यादा जोर देना चाह रहे थे कुंद कुंद स्वामी, वही जोर देने वाला अक्षर छूट गया। चुक्केज छलम न घेतब्बम, चूक जाऊं तो छल ग्रहण नहीं करना, ना पर बहुत जोर था और संपादन में उस गाथा में ना ही छूट गया। ना अब गाथा में क्या हो गया? चुक्केज छलम घेतब्बम, चूक जाऊं तो छल ग्रहण करना, ऐसा अर्थ निकलेगा। जहां नहीं ग्रहण करना तो ना ख्याल ही नहीं गया किसी के। कितने लोगों ने प्रूफ रीडिंग कर ली होगी, कितनी बार देख लिया गया होगा, ना पर किसी का ध्यान नहीं गया। आचार्य ने कहा क्या हो गया? हम लोग कहा राकेश अब इसका क्या उपाय है?
उपाय निकाला गया, ग्रंथ को अभी किसी को देना नहीं, ना अकेला अलग से कंपोज करके स्टिकर बना के फिर उतनी जगह में लगाया गया। उसके बाद फिर ग्रंथ सभी को दिया गया। संघ के पास ग्रंथ रहेगा, संघ संशोधन करके पढ़ेगा, बाकी किसी के पास चला जाएगा, ध्यान गया नहीं गया, पकड़ पाया नहीं पकड़ पाया, ग्रंथ का हृदय जो है उसी में मिस्टेक हो जाए तो फिर कैसे काम चलेगा। ये एक विशेष प्रसंग संपादन में ना चाहते हुए भी ऐसी चूक हो जाती है और अर्थ के अनर्थ निकल जाते हैं। लेकिन सावधान यदि हम रहें तो उसके लिए दुरुस्त कर सकते हैं और कर लेना चाहिए। एक बहुत बड़ा आयोजन अखिल भारतवर्षीय दिगंबर जैन तीर्थ क्षेत्र कमेटी का भी हुआ और उस समय बागीदोरा से भी काफ़ी लोग वहाँ पर पहुँचे हुए थे, मुझे याद है। सभी परिचित बंधु थे, सभी जगह की समाज बंधु आए हुए थे। तो वहाँ पर तीर्थ क्षेत्र कमेटी के अधिवेशन में उस समय साहू अशोक कुमार जी अध्यक्ष थे उसके, वो भी उपस्थित थे। सभी पूरी टीम उनकी मंडली तीर्थ क्षेत्र कमेटी की थी। अधिवेशन चल रहा था। अधिवेशन में साहू जी के मन में भाव आया कि दो तीन दिन के लिए रुके हैं तो acharyashree को आहार दिया जाए। आहार देने के भाव से वो चौकों में खड़े हुए, लेकिन acharyashree देखते हुए निकल गए, पड़ गए नहीं। उन्होंने सोचा पड़गना acharyashree का नहीं हुआ है तो अपन दूसरे चौकी में आहार देने को चले जाएंगे। वो देने को गए तो acharyashree ने लिया नहीं। अब लिया नहीं तो उनको बड़ा आश्चर्य हुआ, वो तो बड़ी उम्मीद में भर करके थे, पड़गाहन होगा acharyashree का, नहीं होगा तो आहार देने को जाएंगे। आहार भी नहीं लिया। लोगों ने बहुत प्रेरित किया, acharyashree अध्यक्ष, acharyashree साहू जी हैं, acharyashree साहू, हम्म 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 हम्म। हालांकि वो परिचित पहले से थे acharyashree से, लेकिन लोगों को और परिचय देने में acharyashree acharyashree ने लिया नहीं। अब वो अलग से आकर के acharyashree को पूछे, acharyashree कोई त्रुटि हो गई क्या? शुद्धि तो हमने बराबर की थी, शुद्धि बोली भी थी, आपने आहार नहीं लिया। तो acharyashree ने धीरे से कहा, साहू जी ये बाहर की शुद्धि तो ठीक है, थोड़ी सी कुछ और भी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। acharyashree आप नियम दे दो, रात्रि भोजन का हम त्याग करे देते हैं, मंदिर भी जाता हूँ, नहीं ये भी ठीक है। तो फिर acharyashree क्या बात है? नहीं साहू जी आपको मालूम है कोरोना कंपनी जो है ना, उसमें आपका शेयर लगा हुआ है।
अब कोरोना कंपनी क्या है, acharyashree को कहां से मालूम हो गया, वो बहुत आश्चर्यचकित हुए। कोरोना कंपनी जूते बनाने की कंपनी है। हाँ, जो भी हो, अब उस समय तो यही नाम आया था, ऐसा बताते थे लोग। तो अब चर्म निर्मित उद्योग है, जूते का काम है, बड़ी कंपनी है। अब बड़ी-बड़ी कंपनियों में बड़े-बड़े उद्योगपतियों के शेयर लगे रहते हैं। तो उनके ख्याल में आ गया, हाँ गुरुदेव बात तो सही है। अब बात सही है तो फिर देखो, आहार दान देना चाहते हो तो कुछ तो होना चाहिए, ये चीज़ तो संभव नहीं है, ये चीज़ अच्छी नहीं है। हाँ acharyashree ख्याल में आ गया ये चीज़ अच्छी नहीं है, तो इसका त्याग कर दो, शेयर खत्म कर दो। थोड़ी देर तो उन्होंने सोचा, लेकिन समर्पित था, धर्म को भी समझता था, तीर्थ क्षेत्र कमेटी के अध्यक्ष हैं, समाज के एक तरह से जाने पहचाने परिवारों में से हैं, समाज के संरक्षक जैसे थे। तो जरा भी देर नहीं की उन्होंने और तुरंत ही कहा कि acharyashree प्रक्रिया में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन मैं आपके सामने ही संकल्प करता हूं कि आज से ही हमारे सारे शेयर मैं खत्म करता हूं। तुरंत उन्होंने कहा, इतना बड़ा डिसीजन उन्होंने तुरंत वहीं पर लिया। acharyashree ने भी कहा, और भी तो बहुत सारे तुम्हारे पास व्यापार हैं, बहुत सारे उद्योग हैं, ठीक है, सबसे बोले कोई विकल्प ही नहीं, इस तरफ हमारा ध्यान नहीं गया, आज आपने ध्यान दिलाया, मैं आज ही शेयर को खत्म करता हूं। और पुण्य के योग से बहुत सारा है, एक आध चीज नहीं भी होगी तो क्या फर्क पड़ता है। जैनी का अपना पुण्य रहता है, पुरुषार्थी होता है, जहां डालेगा कुछ ना कुछ सफलता तो मिलेगी। ठीक है, जिस समय ख्याल नहीं गया नहीं गया, लेकिन जब ख्याल जा रहा है तो बदलने की संभावना यदि होती है तो बदल ही लेना चाहिए, चाहे वो साहू अशोक कुमार की बात हो और चाहे किसी कुमार की बात हो और चाहे किसी शहर नगर की बात हो। अपना ख्याल जब से जाता है, महाराज जियों के प्रवचनों से जब से अपन को समझ में बात आती है, तब से अपन को उन चीजों को बदलने का, बंद करने का प्रयास कर देना चाहिए और अपने देखते देखते पूर्ण बंद कर देना चाहिए। बंद करने से पुण्य घटेगा नहीं, बल्कि पुण्य बढ़ेगा, पुण्य बढ़ता है। ऐसे विश्वास के साथ यदि धर्म का भाव मान करके आप आगे बढ़ते हो तो कुछ समय को एडजस्ट करने में असुविधा हो सकती है, लेकिन भविष्य तुम्हारा बहुत अच्छा होगा। ये दिगंबर मुनियों की वाणी है और इसका प्रभाव पूरे देश में पड़ता है।